हेलो एवरीवन, ये TEST-32 है। इससे पहले 33 टेस्ट, 31 टेस्ट जो हुआ है, आप प्ले लिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाया जाता है हमारी टीमों के द्वारा। इसको आप आसानी से ज्वाइन कर सकते हैं। इसके लिए seven six five four one nine seven five three two ये व्हाट्सएप नंबर है। इस पर टेस्ट ज्वाइन लिख करके मैसेज सेंड करना है, फिर सौ रुपये का पेमेंट करना पड़ेगा। इसके बाद आपको मेन ग्रुप में जोड़ दिया जाएगा। इस टेस्ट का प्रथम क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक हड़प्पा का बंदरगाह है? ये हड़प्पा के कौन से बंदरगाह थे? तो ये लोथल जो है ये हड़प्पा के बंदरगाह थे। काफ़ी इंपॉर्टेंट बंदरगाह था ये लोथल हड़प्पा का। और ये आपको कहाँ स्थित? तो गुजरात में स्थित है, गुजरात में। तो ये बी आंसर हो जाएगा पहला का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुप्त सम्राट जिसने हुनों को पराजित किया था, कौन से गुप्त सम्राट थे जिन्होंने हुनों को पराजित किया? तो स्कंदगुप्त जो है उन्होंने हुन को पराजित किया था और इसलिए स्कंदगुप्त को हुन विजेता के नाम से भी जाना जाता है। वही चंद्रगुप्त द्वितीय जो है शक को पराजित किए थे, इसलिए इसको शकारी कहा जाता है। तो दो का आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थ्री थर्ड नंबर, कलहन कलहन की पुस्तक का नाम है। कलहन की पुस्तक का क्या नाम है? तो कलहन की पुस्तक जो है वो राजतरंगिणी है। राजतरंगिणी के लेखक कलहन है। काफ़ी इम्पोर्टेंट ये पुस्तक है। इसमें किसके बारे में? तो कश्मीर के बारे में, कश्मीर <clears throat> के बारे में, कश्मीर के इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात ये है कि ये प्रथम प्रथम ऐतिहासिक ग्रंथ का मानता इन ये का राजतरंगिणी को दिया गया है, कलहन के राजतरंगिणी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस अभिलेख में रुद्रदामन प्रथम की विभिन्न उपलब्धियां वर्णित है? तो ये जूनागढ़ अभिलेख जो है वो रुद्र रुद्रदामन से संबंधित है। और जूनागढ़ अभिलेख में जो है रुद्रदामन की उपलब्धियां का बारे में वर्णन मिलता है। और ये जूनागढ़ गुजरात के क्षेत्र में स्थित है। और वहाँ इन्होंने जो वहाँ नहर को नहर को रिपेयर करवाया था, उनके बारे में भी इसी जूनागढ़ अभिलेख से जानकारी प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महावीर स्वामी का जन्म हुआ था। महावीर स्वामी जैसा कि जानते हैं कि जैन धर्म का चौबीसवां तीर्थंकर थे और उन्होंने चौबीसवां तीर्थंकर ये थे और इस ये लास्ट तीर्थंकर थे महावीर स्वामी जैन धर्म का। और इनका <clears throat> जन्म जो है वो कुंड ग्राम में हुआ था। ये बिहार में ही स्थित है कुंडग्राम, यही इनके जन्म हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, <clears throat> Five six number, Mahatma Buddha का, का महापरिनिर्वाण कहाँ हुआ था? महात्मा बुद्ध महापरिनिर्वाण का अर्थ है मृत्यु से, यहाँ महापरिनिर्वाण का अर्थ मृत्यु से। ये शब्द जो है ये बौद्ध ग्रंथ से लिया गया है महापरिनिर्वाण। तो ये कहाँ हुआ था? तो ये कुशीनारा में महात्मा बुद्ध का महा महात्मा बुद्ध को महापरिनिर्वाण हुआ था। और कुशीनारा के जो लोग हैं उन्होंने बड़ी सावधानी से ये इनका अंत्येष्टि किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा बुद्ध ने अपना प्रथम धर्म चक्र प्रवर्तन किस स्थान पर दिया? यहाँ ये भी धर्म चक्र परिवर्तन शब्द जो है वो पाली ग्रंथ से लिया गया है। और धर्म धर्म चक्र जो है, धर्म चक्र का ये अर्थ यहाँ ये है कि प्रथम ज्ञान से माना जाता है, जब प्रथम उपदेश से माना जाता है। प्रथम उपदेश उन्होंने कब किस स्थान पर दिए? तो ये प्रथम उपदेश जो है ये सारनाथ में इनका प्रथम उपदेश दिया गया, महात्मा बुद्ध द्वारा प्रथम उपदेश दिया गया था। और ये सारनाथ में उन्हीं जो है साथी को उपदेश देते हैं जो उन्हें उस समय गया से छोड़ के चले आए थे। नेक्स्ट है, मगध की प्रारंभिक राजधानी कौन सी थी? मगध की प्रारंभिक राजधानी तो ये राजगृह या गिरिव्रज मगध की प्रारंभिक राजधानी थी। ये कुछ क्वेश्चंस जो है वो हमारे टेस्ट सीरीज में आपको बार बार देखने को मिला होगा। इसका अर्थ है कि ये जो है क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है और जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है उसको काफ़ी वो लाया ही जाता है बार बार सीरीज में, ताकि वो उससे थोड़ा भी आपको उस टाइप के क्वेश्चन से मिस ना हो, क्योंकि एग्जाम में एक एक नंबर काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। नेक्स्ट अजातशत्रु के वंश का नाम क्या था? तो अजातशत्रु के वंश का नाम हर्यक वंश था। हर्यक वंश से रिलेटेड थे और हर्यक वंश के जो संस्थापक थे वो बिंबिसार थे। बिंबिसार, आप ये बिंबिसार दो दो शासक है, एक बिंबिसार एक बिंदुसार, तो इनको लेकर के कन्फ्यूजन नहीं आना है। बिंदुसार जो है वो मौर्य वंश से संबंधित है, बिंदुसार। वही बिंबिसार जो है वो हर्यक वंश से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तृतीय बौद्ध सभा किस स्थान पर बुलाई गई थी? तो तृतीय बौद्ध सभा जो है वो पाटलिपुत्र में बुलाई गई थी और उस समय अशोक जो है ये तृतीय अशोक के समय में तृतीय बौद्ध सम्मेलन का आयोजन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है इलेवन नंबर, गुलाम वंश का प्रथम शासक कौन था? गुलाम वंश जैसा कि आप जानते हैं बारह सौ छः ईस्वी में इनके स्थापना किया गया था और किनके द्वारा? ये कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा किया गया था। तो प्रथम शासक गुलाम वंश का कुतुबुद्दीन ऐबक होगा। द्वितीय शासक इल्तुतमिश थे, इल्तुतमिश थे और इसके बाद ये <clears throat> आराम शाह आए, फिर रजिया सुल्तान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण के समय देवगिरी के शासक था, देवगिरी का शासक कौन था? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है। स्टूडेंट जो है ये नाम बा, बार बार इनका नाम जो है भूल जाते हैं, इसलिए क्वेश्चन को बार बार लाया जाता है। ये देवगिरी का शासक जो है वो रामचंद्र देव थे और काफ़ी इम्पोर्टेंट माना जाता है ये देवगिरी का आक्रमण अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस मुस्लिम शासक ने तीर्थ यात्रा पर कर समाप्त कर दिया था? काफ़ी इंपॉर्टेंट ये भी क्वेश्चन है। और वो मुस्लिम शासक कौन थे? तो अकबर थे। अकबर को जो है कुछ डेट जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट माना जाता है, जैसा कि पंद्रह सौ बासठ ईस्वी, इस समय उन्होंने ये जो है पंद्रह सौ बासठ ईस्वी से पंद्रह सौ बासठ ईस्वी में हरम दल जो थे, हरम दल जो था उस हरम दल से मुक्ति इनको प्राप्त हुआ। और उसी टाइम में पंद्रह सौ बासठ में ही वो जब हरम दल से मुक्ति प्राप्त हुआ उनको, उसी टाइम में दास के दास पर प्रतिबंध लगा दिए। पंद्रह सौ तिरसठ में जो है इन्होंने तीर्थ यात्रा, तीर्थ कर जिसको कहा जाता है, तीर्थ कर को समाप्त कर दिया। पंद्रह सौ चौंसठ में जो है पंद्रह सौ चौंसठ, पंद्रह सौ बासठ, तिरसठ, चौंसठ में जजिया पे रोक लगाए। तो इस तरह से कई सारे सामाजिक सुधार इन्होंने अकबर द्वारा किया गया। यहाँ पूछा जा रहा है तीर्थ यात्रा पर कर समाप्त किया गया, तो ये पंद्रह सौ तिरसठ हो जाएगा और ये अकबर द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, <clears throat> फिरोज तुगलक द्वारा स्थापित दार उल सफ़ा क्या था? फिरोज शाह तुगलक जैसे कि सल्तनत काल में कई सारे विभागों की स्थापना टाइम टू टाइम किया गया, उसमें दार उल सफ़ा जो था वो फिरोज शाह तुगलक द्वारा स्थापित किया गया था। और ये एक खैराती अस्पताल था, खैराती अस्पताल जहाँ गरीब लोगों की जो है मुफ्त में इलाज किया जाता था। ये महत्वपूर्ण जो है ये सामाजिक कार्य फिरोज शाह तुगलक का माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अस्थायी बंदोबस्त किसके <clears throat> साथ किया गया था? अस्थायी बंदोबस्त जिसको परमानेंट सेटलमेंट भी कहा जाता है, ये मूल रूप से जमींदारों के साथ किया गया था। अस्थायी बंदोबस्त के बारे में कुछ पॉइंट समझ लीजिए। ये सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में किया गया, किया गया और मूल रूप से किसके समय में, तो लॉर्ड वेलेजली कॉर्नवालिस के समय में ये अस्थायी बंदोबस्त जो है किया गया था। तो किसके समय में भी पूछा जाता है, कॉर्नवालिस हो जाएगा। और कब, तो सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में। और ये खास करके ज़मींदारों के साथ किया गया था। ज़मींदार जो है टैक्स सरकार को चुकाने का अधिकारी थे। और इसमें एक महत्वपूर्ण कानून लाया गया था जिसको सूर्यास्त का कानून कहा जाता है। इसे आप पढ़ सकते हैं, काफ़ी इम्पोर्टेंट है। वैसे सूर्यास्त का कानून का अर्थ है कि ज़मींदारों के लिए, ज़मींदारों को जो है वो <clears throat> नियम तय कर दिया गया कि जिस डेट, जिस डेट को तय किया जाता था कि उस डेट को आपको पैसा देना है, तो उस पैसा देने का डेट के शाम तक, मतलब सूरज के अस्त तक उसको पैसा महत्वपूर्ण रूप से जमा कर देना होता था। बाय the way वो जमा नहीं कर पाते थे उस टाइम तक, ये सूर्य अस्त होने तक, तो उनके ज़मीन को जो है नीलाम कर दिया जाता था। तो इसे सूर्यास्त का कानून कहा गया है। ये अस्थायी बंदोबस्त से ही संबंधित कानून था। नेक्स्ट है, प्रार्थना समाज के संस्थापक कौन थे? प्रार्थना समाज भी काफ़ी इम्पोर्टेंट <clears throat> ये सोसाइटी है और ये प्रार्थना समाज के संस्थापक ये रामचंद्र पांडुरंग थे। इस तरह से इसमें ई हो जाएगा। राजा राम मोहन राय जो है वो ब्रह्म समाज के संस्थापक थे, जैसा कि आपको पता होगा। एनी बेसेंट तिलक का योगदान जो है होम रूल होम रूल आंदोलन से काफ़ी रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटीन नंबर, भारतीय पुनर्जागरण जागरण आंदोलन का पिता कौन थे? तो ये राजा राम मोहन राय को भारतीय पुनर्जागरण आंदोलन के पिता या पुनर्जागरण का अग्रदूत कई सारे नामों से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वराज दल की स्थापना किसने की? स्वराज दल जो है काफ़ी इम्पोर्टेंट है ये दल, इनकी स्थापना उन्नीस सौ तेईस ईस्वी में कब किया जा रहा है? जब असहयोग आंदोलन ये ख़त्म कर दिया गया और ये चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू दोनों के द्वारा मिल करके किया गया था स्वराज दल, लेकिन बाद में फिर कुछ साल के बाद इनको समाप्त कर दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? मैडम ब्लावत्स्की एच एवं कर्नल और अल्कॉट जो है इन्होंने थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना की, लेकिन इसमें भारत में थियोसोफिकल सोसाइटी में एनी बेसेंट का महत्वपूर्ण योगदान रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी नंबर, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक तिलक ने लिखी है? तो ये गीता रहस्य जो है पुस्तक तिलक द्वारा लिखा गया था और ख़ास करके कब? तो जब इनको उन्नीस सौ आठ ईस्वी में छः साल के कैद की सज़ा हुआ तो ये जेल में ही इस पुस्तक को लिखे थे। तो यही महान <clears throat> जो व्यक्तित्व होते हैं उनमें कई सारे गुण पाए जाते हैं और ये एक महत्वपूर्ण गुण होता है कि विपरीत परिस्थिति को भी वो सही रूप में उपयोग कर पाते हैं। आप कई सारे विभक्ति को देखिएगा इंडियन हिस्ट्री में और वर्ल्ड में भी, जिनको जो गलत समय में जैसे उन्हें कारागार कारावास में भेज दिया गया, लेकिन उस समय में भी वो कुछ ना कुछ ऐसे काम करते हैं जो आने वाले वक्त में उनको उस काम को लेकर के याद किया जाता है। तो ठीक है, गीता रहस्य जो है पुस्तक, ये जब बल्लभ ये बाल गंगाधर तिलक को जेल हुआ था तो उसी समय जेल में ही उन्होंने इस पुस्तक पे काम किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांग्रेस ने स्वराज प्रस्ताव पर 1905 में पारित किया, प्रस्ताव का उद्देश्य क्या था? स्वराज प्रस्ताव जानते हैं 1905 ये स्वदेशी मूवमेंट से संबंधित है और उस समय स्वशासन सुनिश्चित करने के लिए इस प्रस्ताव को लाया गया था, क्योंकि ये बंग बंग आंदोलन जिसे स्वदेशी मूवमेंट के रूप में भी जाना जाता है, उनका मूल अस्तित्व ही था स्वशासन पे, स्वशासन पे आधारित आंदोलन, उसको बढ़ावा देने के लिए इस पे काफ़ी डिबेट हुआ। बाद में जा कर के ये कांग्रेस जो है उन्नीस सौ सात में डिवाइड हो जाते हैं।
नेक्स्ट है, प्रांतीय सरकारों का गठन निम्नलिखित में से किस अधिनियम के तहत किया गया था? प्रांतीय सरकारों का गठन तो 1935 ईस्वी में प्रांतीय सरकारों का गठन किया गया 1935 के एक्ट के तहत, तो इसमें ई आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी थ्री, संविधान के 26 जनवरी के दिन लागू करने का निर्णय किया गया क्योंकि क्या कारण था, इसका अर्थ है तो ये कांग्रेस इस तिथि को प्रथम बार 1930 ईस्वी में स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाए थे, इसलिए संविधान को 26 जनवरी के दिन लागू करने का निर्णय लिया गया ताकि इस दिन को वो याद रख सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा, किसने कहा? तो ये बाल गंगाधर तिलक के द्वारा ये वक्तव्य दिए गए थे और ये पूछा जाता है कब दिया गया था, तो 1916 ईस्वी में दिया गया था, जब लखनऊ समझौता हुए थे उसी टाइम में उन्होंने इस वक्तव्य को दिए। और काफ़ी इम्पोर्टेंट ये कथन है और कई सारे एग्जाम में, न केवल बीपीएससी जबकि कई सारे एग्जाम में जो है ये पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने प्रथम अधिवेशन में कितने प्रतिनिधियों ने भाग लिया था? तो ये बहत्तर प्रतिनिधि प्रथम अधिवेशन में भाग लिए थे और ये मुंबई के मुंबई में इसका जो है आयोजन किया गया था। उमेश चंद्र बनर्जी जो है इस अधिवेशन के अध्यक्षता की थी, तो ई आंसर हो जाएगा, इसमें कहीं भी बहत्तर नहीं दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत के पहले भारतीय गवर्नर जनरल थे, स्वतंत्र भारत के पहले भारतीय गवर्नर जनरल, तो ये सी राजगोपालाचारी जो है स्वतंत्र भारत के पहले भारतीय गवर्नर जनरल थे। यदि आपसे पूछ दिया जाए स्वतंत्र भारत के अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे, तो इसका भी आंसर ए ही हो जाएगा, सी राजगोपालाचारी। तो इसका अर्थ ये हुआ कि सी राजगोपालाचारी प्रथम भारतीय और अंतिम गवर्नर जनरल दोनों थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, असहयोग आंदोलन शुरू किया गया वर्ष है। असहयोग आंदोलन कब शुरू किया गया था? तो नाइनटीन ट्वेंटी को, नाइनटीन ट्वेंटी, उन्नीस सौ बीस ईस्वी में असहयोग आंदोलन शुरू किया गया था। और ये कब तक चलता है? तो 1922 ईस्वी तक चलता है। 5 फरवरी 1922 आप कह सकते हैं। 5 फरवरी को कौन सी घटना हुआ? चौरी चौरा कांड हुआ। इसके बाद इस आंदोलन को स्थगित कर दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शेर ए पंजाब के नाम से किसे जाना जाता है? तो शेर ए पंजाब के नाम से लाला लाजपत राय को जाना जाता है। काफ़ी योगदान रहा लाला लाजपत राय का। और इनकी मृत्यु कैसे हुए, किस घटना से, आप इसको खोज करके पढ़िएगा। आप खोजिएगा साइमन कमीशन और उसके बारे में पढ़िएगा, उसी के तहत ये साइमन कमीशन के दौरान इनकी मृत्यु हुई थी। नेक्स्ट है, गांधी इरविन समझौता हुआ था, कब हुआ गांधी इरविन समझौता? तो ये 1931 ईस्वी में हुआ था। कई बार डेट भी पूछ दिया जाता है, तो ये 5 मार्च आप याद रखिएगा, 5 मार्च 1931 ईस्वी में गांधी इरविन समझौता किया गया था। इस समझौता को किस और नाम से जाना जाता है? ये आप इस समझौता को गांधी इरविन समझौता का और दूसरे नाम से भी जाना जाता है, आपको याद है तो आप कमेंट कर सकते हैं। ये देख लीजिए, इनको दिल्ली समझौता के नाम से भी जाना जाता है, तो आपको याद रहना चाहिए क्योंकि कई बार दूसरे नाम से भी पूछ दिया जाता है क्वेश्चन। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन से गोलमेज सम्मेलन 1932 ईस्वी में हुआ था? तो थर्ड गोलमेज सम्मेलन 1932 में हुआ। तीन गोलमेज सम्मेलन कंटिन्यू हो रहा है, पहला थर्टी, दूसरा थर्टी वन और तीसरा थर्टी टू, उन्नीस सौ तीस, इकतीस और उन्नीस सौ बत्तीस ईस्वी। तो तीसरा गोलमेज सम्मेलन उन्नीस सौ बत्तीस में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेकिन एक बात तय है, ये तीनों गोलमेज सम्मेलन कहाँ हो रहा है? तो इंग्लैंड में ही हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभिनव भारत कौन से कौन संबंधित है? अभिनव भारत जो है तो ये बी डी सावरकर अभिनव भारत से संबंधित है। उन्नीस सौ चार पाँच ईस्वी में ये अभिनव भारत की स्थापना किया जाता है और काफ़ी इम्पोर्टेंट ये क्रांतिकारी आंदोलन से संबंधित है अभिनव भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, करो या मरो, इसी को डू और डाई कहा जाता है, का संबंध किस आंदोलन से है? तो भारत छोड़ो आंदोलन जो कब शुरू हुआ था? 1942 में। इसी के में जो है करो या मरो का नारा दिया गया था। कई बार पूछा जाता है किनके द्वारा दिया गया था, तो ये महात्मा गांधी के द्वारा करो या मरो का नारा दिया गया था। नेक्स्ट है, किसके प्रयत्नों से बिहार प्रांतीय कांग्रेस का दूसरा अधिवेशन हुआ? इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। और ये श्री दीप नारायण सिंह थे, इन्हीं के प्रयत्न से कांग्रेस प्रांतीय कांग्रेस का दूसरा अधिवेशन हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का सत्ताईसवां अधिवेशन किस स्थान पे हुआ? ये सत्ताईस अधिवेशन, सत्ताईसवां अधिवेशन भी इम्पोर्टेंट है, बांकीपुर में हुआ था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का सत्ताईसवां अधिवेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है thirty five number, sixty four thousand चौंसठ हज़ार किलोमीटर लंबाई एवं दो हज़ार किलोमीटर से चौबीस सौ किलोमीटर चौड़ाई वाला एक कटक उत्तरी एवं दक्षिणी अटलांटिक महासागरीय द्रोणियों के मध्य से गुजरता हुआ हिंद महासागरीय द्रोणी और फिर ऑस्ट्रेलिया तथा अटलांटिक के बीच से दक्षिण प्रशांत महासागरीय द्रोणी में प्रवेश करता है। यह कटक है, कौन से ये कटक की बात किया जा रहा है यहाँ थर्टी फाइव, तो ये डॉल्फिन चैलेंज कटक की बात किया जा रहा है। थर्टी फाइव का सी हो जाएगा, डॉल्फिन चैलेंज कटक जो है इनके बारे में ये बात किया जा रहा है कि ये चौसठ चौंसठ सौ किलोमीटर लंबाई है इनका और इनकी चौड़ाई दो हज़ार से चौबीस सौ किलोमीटर है। और ये कहाँ से, तो कटक जो है उत्तरी और दक्षिणी अटलांटिक महासागरीय द्रोणियों के मध्य से गुजरता हुआ हिंद महासागरीय द्रोणी और फिर ऑस्ट्रेलिया एवं अंटार्कटिक के बीच से दक्षिण प्रशांत महासागरीय द्रोणी में प्रवेश करता है। ये डॉल्फिन चैलेंज है, चैलेंजर कटक है, इसको आप याद ही कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इजराइल की उभयनिष्ठ सीमाएं हैं, ये इजराइल से कौन कौन से देश जो है टच करता है?
ये मैप बेस्ड क्वेश्चन है और पूछा जाता है कई बार। तो आप देख सकते हैं मैप लेबनान इसे टच करता है, सीरिया भी टच करता है, जॉर्डन भी टच करता है और मिस्र भी टच करता है। इस तरह से ए आंसर हो जाएगा। आप टर्की को काट सकते हैं, टर्की को काटिएगा तो दो को ये भी कट जाएगा, ये भी कट जाएगा और इसके बाद इराक से को भी काट सकते हैं तो ये तीनों कट जाएगा, ए आंसर हो जाएगा, लेबनान, सीरिया, जॉर्डन और मिस्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है सैंतीस थर्टी सेवन नंबर, वर्ष 2004 के हिंद महासागरीय भूकंप तथा उसे के परिणति सुनामी के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन, तो सी हो जाएगा, ये गलत हो जाएगा, बाकी सही है। पहला है कि सुंडा खाई में भारतीय प्लेट के बर्मी प्लेट से अधगमन वाले क्षेत्रों के लगभग 1200 किलोमीटर भ्रंश रेखा का 15 मीटर तक खिसकाव होने के कारण इस भूकंप की उत्पत्ति हुई है। परिणामी सुनामी ने इंडोनेशिया के तट से अफ्रीका के पूर्वी तट तक अधिकेंद्र से लगभग पचासी सौ किलोमीटर की दूरी तक तटों पर घोर विध्वंस किया गया। और चौथा है कि बांग्लादेश में बहुत कम हताहत हुई है क्योंकि भूकंपीय प्रभावित भ्रंश रेखा की दिक् स्थिति लगभग उत्तर दक्षिण होने से सुनामी लहरों की प्रबलता उत्तर शक्ति उत्तर पश्चिम दिशा में थी। इसको आप याद रखिएगा, ये भी पूछा जाता है कि हिंद महासागरीय भूकंप जो है कब आया था, तो दो सौ दो हज़ार चार ईस्वी में आया था। काफ़ी इंपॉर्टेंट डेट है ये। नेक्स्ट है, भारत की कतिपय लौह इस्पात संयंत्र पश्चिमी तट से होकर आयोजित किए गए इस उद्योग के ऐसे अवस्थिति स्थित स्थित्यांतरण का प्रमुख कारण क्या है? थर्टी एट नंबर, तो बी हो जाएगा आंसर सही है। ये गोवा एवं मध्य प्रदेश के कुछ भागों में उत्तम श्रेणी के श्रेणी के लौह अयस्क निक्षेपों का मिलान मिलना तथा इस क्षेत्र से इस्पात निर्यात की तुलनात्मक सुविधा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के में सबसे अधिक कॉफ़ी उत्पन्न करने वाला राज्य कौन सा है? तो ये कर्नाटक है। भारत में सर्वाधिक कॉफ़ी का उत्पादन कर्नाटक में किया जाता है। यदि वर्ल्ड लेवल पे आपको पूछ दिया जाए कि कौन सा कौन सा देश जो है सर्वाधिक कॉफ़ी का उत्पादन करता है, तो ये ब्राज़ील हो जाएगा। और भारत में भारत में सर्वाधिक कौन सा स्टेट, तो ये कर्नाटक हो जाएगा, बी आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2001 की जनगणना के रिपोर्ट के अनुसार किस राज्य में साक्षरता दर सबसे कम है? जैसा कि आप जानते हैं कि बिहार की साक्षरता दर सबसे कम है। 2011 की बात किया जाए, 2001 का बात किया गया है, लेकिन आप 2011 पे फोकस कीजिए। अब 2021 का जनगणना आएगा तो बिहार की साक्षरता दर इक्कीस इकसठ दशमलव आठ परसेंट है। वही देश में सर्वाधिक साक्षरता दर किसका है? तो केरल का सर्वाधिक साक्षरता दर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वप्रथम त्रिस्तरीय पंचायती राज किस राज्य में अपनाया गया था? तो सर्वप्रथम त्रिस्तरीय पंचायती राज राजस्थान के नागौर जिला में स्थापित किया गया था। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी कई बार पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैथिली मैथिली भाषा को भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में किस वर्ष सम्मिलित किया गया? तो 2003 में मैथिली भाषा को भारतीय संविधान के आठवीं अनुसूची में सम्मिलित किया गया था। नेक्स्ट है, संविधान सभा के सभापति कौन थे? संविधान सभा के सभापति जो है, दो तरह के सभापति का वर्णन आपको मिलेगा। एक है अस्थायी सभापति और एक अस्थायी सभापति। तो अस्थायी सभापति जो है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। बाय the way question में केवल पूछ देता है कि कौन थे सभापति, तो आप राजेंद्र प्रसाद में मार सकते हैं। यदि अस्थायी लगा दिया जाए तब वहाँ आपको ये राजेंद्र प्रसाद में नहीं, डॉक्टर सर्वपल्ली रा, राधाकृष्णन हाँ उसमें मारना है। और ये डेट आप रखिए कि 9 दिसंबर 9 दिसंबर को प्रथम बार संविधान सभा के जो है ये बुलाया जाता है अधिवेशन। इसके बाद 9 दिसंबर को डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन को सभापति नियुक्त किया जाता है, लेकिन पुनः 11 दिसंबर को बुलाया जाता है और 11 दिसंबर को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को सभापति नियुक्त किए जाते हैं। इसके बाद कंटिन्यू डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के अध्यक्षता में जो है भारतीय संविधान बन करके तैयार होता है। ये अब सभापतित्व करते हैं कंटिन्यू, और इस तरह से भारतीय संविधान जो है बनता है और सारे अधिवेशन की अध्यक्षता लगभग डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान प्रा संविधान प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? संविधान के प्रारूप समिति के अध्यक्ष जो डॉक्टर बी आर अंबेडकर जो है, इन्हें संविधान के प्रारूप समिति के अध्यक्ष बताया जाता है। नेक्स्ट है, श्रव ध्वनि की तीव्र आवृत्ति होती है। जैसा कि बात बताए थे पिछले लेक्चर में भी हम कि ये ध्वनि जो है इनको ये गति के आधार पे तीन पार्ट में बांटा गया है और एक पहला जो है उसको ये श्रव ध्वनि कहा जाता है, इससे नीचे के ध्वनि को अपश्रव कहा जाता है और इससे ऊपर श्रव की ध्वनि को ऊपर को पराश्रव कहा जाता है। तो इसके तीन कैटेगरी में बांटा गया है। यहाँ पराश्रव ध्वनि पूछा जा रहा है तो बीस हज़ार हर्ट्ज से अधिक हो जाएगा। बीस हज़ार बीस हर्ट्ज बीस से बीस हज़ार हर्ट्ज तक श्रव ध्वनि होता है। बीस हज़ार हर्ट्ज से ऊपर को अपश्रव और बीस हज़ार ये बीस से बीस से बीस हर्ट्ज को अपश्रव ध्वनि, बीस से बीस हज़ार तक श्रव और बीस हज़ार से ऊपर को पराश्रव कहा जाता है। इस तरह से तीन याद रखना है। एक बार फिर से सुन लीजिए, बीस हर्ट्ज बीस हर्ट्ज से कम ध्वनि को अपश्रव कहा जाता है, बीस से बीस हज़ार तक को श्रव ध्वनि कहा जाता है और बीस हज़ार से ऊपर के ध्वनि को पराश्रव ध्वनि कहा जाता है। तो इसमें पराश्रव पूछ रहा है, ए आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक जैव पद्धति जिसमें पराश्रव ध्वनि का उपयोग किया जाता है कौन सा है? 46 का ए हो जाएगा, सोनोग्राफी है जिसमें पराश्रव ध्वनि का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, चमगादड़ अंधेरी रातों में उड़ सकते हैं और अपना शिकार भी कर सकते हैं, इसका क्या कारण है? तो चमगादड़ जो चमगादड़ जो है वो पराश्रव्य ध्वनि निकालते हैं और उन्हीं के द्वारा क्या होता है, वो निर्देशित होते हैं, जिसके चलते वो जो है रात में उड़ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पराध्वनिक जेट की उड़ान के कारण क्या होता है? पराध्वनिक जेट की उड़ान से क्या होता है? तो ओजोन लेयर जो है उसमें बाधाएं होती है और आपको पता होगा ओजोन लेयर कहाँ ऊपर अवस्थित है, तो ये समताप मंडल का ही पार्ट है। नेक्स्ट है, डेसिबल इकाई का प्रयोग किया जाता है, तो ये ध्वनि की तीव्रता नापने के लिए डेसिबल इकाई का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार नगर के लिए सुरक्षित ध्वनि होनी चाहिए कितनी? तो 45 डेसिबल, 40 से 45 डेसिबल की ध्वनि जो है वो माना जाता है, स्वस्थ ध्वनि माना जाता है। और ये डाटा जो है विश्व स्वास्थ्य संगठन के आधार पे तय किया गया है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार नगर के सुरक्षित ध्वनि ये 45 डेसिमल मैक्सिमम, तो इस तरह से इसमें ई आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब सितार और बांसुरी पर एक ही स्वर बजाया जाए तो उससे उत्पन्न ध्वनि का भेद निम्नलिखित में अंतर के कारण किया जाता है। 51 नंबर क्वेश्चन, तो सी हो जाएगा, केवल ध्वनि गुणता के आधार पर किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक टीवी सेट को चलाने के लिए निम्नलिखित में से किस एक का टीवी रिमोट नियंत्रण इकाई द्वारा प्रयोग किया जाता है? 52 का डी हो जाएगा, रेडियो तरंगों का, रेडियो तरंग का प्रयोग किया जाता है टीवी सेट को चलाने के लिए और वो रिमोट के द्वारा कंट्रोल होता है उस आधार पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेलीविज़न के दूरस्थ नियंत्रण के लिए किस प्रकार के विद्युत चुंबकीय विकिरण का प्रयोग किया जाता है? टेलीविज़न के दूरस्थ नियंत्रण के लिए किस प्रकार के विद्युत चुंबक का प्रयोग किया जाता है? तो ये अवरक्त के जो है अवरक्त किरण का जो है प्रयोग किया जाता है। 53 का ए आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, दूरदर्शन प्रसारण में चित्र संदेशों का संचलन होता है। दूरदर्शन प्रसारण में दो तक दो चीज़ होता है, एक ध्वनि होता है और दूसरा चित्र होता है। तो चित्र जो है, ध्वनि और चित्र, तो इसमें पूछा जा रहा है चित्र संदेशों का प्रसारण होता है, तो चित्र का जो है आयाम मॉडल पे होता है। वही ध्वनि का अगर पूछा जाए ए आंसर हो जाएगा, ध्वनि पूछा जाए तो वो आवर्ती मॉडल होगा, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 55, निम्नलिखित में कौन सा केंद्रीय सरकार का कर है? 55 नंबर केंद्रीय सरकार का कर, तो ये 55 का जो है केंद्रीय सरकार का सेंट्रल कर है, आयकर, भूमि कर, सीमा शुल्क और उत्पाद शुल्क। 55 का ई इसमें आंसर। आयकर जो भी है ये प्रत्यक्ष कर है, भूमि राजस्व भी प्रत्यक्ष कर है, ये सीमा शुल्क और प्रत्यक्ष कर है, उत्पाद शुल्क जो है वो भी ये उत्पाद शुल्क जो है ये अप्रत्यक्ष कर माना जाता है। तो केंद्रीय सरकार का कौन से ये सेंट्रल कर है। तो इस तरह से आय ये टैक्स जो है इसमें ई आंसर आपका आई ई आंसर लगभग हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत से निर्यात होने वाले सबसे महत्वपूर्ण वस्तु कौन सी है? भारत से निर्यात होने वाले सबसे महत्वपूर्ण वस्तु कौन सी है? तो कपड़ा जो है भारत से निर्यात होने वाले सबसे महत्वपूर्ण वस्तु है। आइए प्राचीन समय से ही आप जानते होंगे इसका काफ़ी महत्व था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक ने भारत के विदेशी व्यापार में धन लगाने में मदद की है। भारतीय रिजर्व रिजर्व बैंक ने भारत के विदेश व्यापार में धन लगाने में मदद की गई है, किसके द्वारा किया गया है? तो ये एग्जिम बैंक जो है इसका इसकी स्थापना ही ये विदेश व्यापार में धन लगाने के लिए किया गया था, तो बी आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारत में आर्थिक विकास अवरुद्ध रहा है मुख्यतः किस किस कारण किस कारण से अवरुद्ध रहा है? 58 का डी हो जाएगा। इसमें यहाँ अकुशल कृषि व्यवस्था के कारण ये कृषि जो है अभी भी हमारे पारंपरिक व्यवस्था के तहत ही खींचा जा रहा है। अनियमित औद्योगिक के कारण, अनियमित औद्योगिकी के कारण, अनियमित औद्योगिक यहाँ अर्थ है कि एक तो उद्योग का कोई क्रोनोलॉजी नहीं है, साथ ही यहाँ ये इसे कहीं जहाँ ये जो है ज़्यादा आपको साउथ इंडिया में मिलेगा और नॉर्थ इंडिया में बहुत कम मिल रहा है। और तीसरा पाश्चात्य सामाजिक अभिवृत्ति के कारण, तो ये कारण है जिनके चलते आर्थिक विकास अवरुद्ध रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 59, योजना आयोग का स्वरूप क्या है? योजना आयोग जैसा कि आप जानते हैं असंवैधानिक या संवैधानिक संस्था है, ये संवैधानिक संस्था नहीं है, तो ये परामर्शदाती संस्था है, केवल एक परामर्श देने का काम करते हैं योजना आयोग। इनकी अध्यक्षता जो है प्रधानमंत्री द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट है, अंत्योदय कार्यक्रम का उद्देश्य क्या है? तो ये गरीबों में सबसे गरीब की सहायता अंत्योदय कार्यक्रम का उद्देश्य है, जो गरीब है गरीबों में सबसे गरीब। नेक्स्ट है, निम्नलिखित स्रोतों से किसमें भारतवर्ष सबसे अधिक विद्युत प्राप्त करता है? तो ये तापीय स्रोत से सर्वाधिक विद्युत प्राप्त किया जाता है। तापीय स्रोत जो है ये मूल रूप से कोयला आधारित स्रोत है, ये तापीय स्रोत, तो इस तरह से बी आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय रुपये की विनिमय दर निर्धारित होती है किससे निर्धारित होती है? 62, तो सी हो जाएगा। कुछ चयनित मुद्राओं के संबंध में जो है भारतीय रुपये की विनिमय दर निर्धारित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 63 जीवन बीमा निगम एक उदाहरण है, किसका उदाहरण है जीवन बीमा निगम? 63 का सी हो जाएगा, निवेश बैंक का उदाहरण है। एलआईसी जो है निवेश बैंक का उदाहरण है। इनके ये स्थापना 1956 ईस्वी में किया गया था, ये भी पूछा जाता है कई बार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सबसे प्राचीन बृहत स्तरीय उद्योग कौन सा है? तो ये लोहा और इस्पात उद्योग जो है भारत के सबसे प्राचीन और बृहत स्तरीय उद्योग है। नेक्स्ट है, ये यहाँ से मैथ्स का क्वेश्चन स्टार्ट हो जा रहा है, अब इसे बनाइएगा। ये seven plus ten x minus five x equal to two, इसको कह रहा है कि अधिकतम मान कितना होगा, तो ये सेवन प्लस टेन एक्स में से फाइव एक्स या फाइव एक्स हो जाएगा इक्वल टू टू, ये फाइव सेवन, हाँ <clears throat> टेन एक्स में से फाइव एक्स, फिर सेवन उधर गया तो five x equal to minus five हो जाएगा और ये minus x equal to minus one हो जाएगा, तो ये आंसर हो जाएगा, इसमें कोई नहीं माइनस वन दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक साइकिल सवार 15 किलोमीटर, 20 किलोमीटर और 25 किलोमीटर की दूरियां क्रमशः 15 किलोमीटर प्रति घंटा, 25 किलोमीटर प्रति घंटा और 15 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से तय करता है। उसकी औसत चाल होगी, कितना होगा औसत चाल? 66 नंबर, 66 का सी हो जाएगा, 17.3 किलोमीटर पर आवर हो जाएगा। ये इसको पढ़िएगा, बनाइएगा, 17.3 किलोमीटर प्रति घंटा। नेक्स्ट है, मान लीजिए कि मान लिए कि किसी विशेष वर्ष पर आधारित उपभोक्ता मूल्य सूचकांक 325 है, किसी कार्मिक का आधार वर्ष दो सौ चालीस रुपया वेतन हो तो उसका चालू वर्ष में वेतन यदि उसका रहन सहन का समान स्तर रखना हो होगा कितना होगा? 67 नंबर क्वेश्चन, 67 का डी हो जाएगा, ये 1500 रुपया। नेक्स्ट क्वेश्चन है 68, किसी कंपनी के दस रुपये अंकित मूल्य के एक शेयर की बाजारी कीमत पच्चीस रुपया है। कंपनी ने दस प्रतिशत लाभांश घोषित किया, कंपनी के पंद्रह सौ शेयरों का लाभांश होगा। 68 का डी हो जाएगा, ये पंद्रह सौ रुपया, पंद्रह सौ शेयरों का लाभांश। नेक्स्ट है, निम्न श्रृंखला में अगली संख्या कौन सी होगी? अगली संख्या 69 का डी हो जाएगा, 127 जो है अगली संख्या हो जाएगा। नेक्स्ट है, यदि मेल को ये इतना लिखा जा सके तो भेल को लिखा जा सकता है, ये 70 का बी हो जाएगा, four plus ten plus seven plus fourteen. Next question है, एक साइकिल सवार 15 किलोमीटर, 20 किलोमीटर, 25 किलोमीटर की दूरी 15 किलोमीटर, ये सवाल दो बार टाइप हो चुका है 71, तो ये इनका आंसर 17.3 किलोमीटर ही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मान ले कि किसी विशेष वर्ष पर आधारित उपभोक्ता मूल्य सूचकांक 325 है, किसी कार्मिक का आधार वर्ष में 240 रुपया वेतन हो, उसका चालू वर्ष में वेतन यदि उसका रहन सहन का स्तर समान रखना हो तो होगा 72 का डी हो जाएगा 1500। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेवेंटी थ्री, यदि किसी वृत्त का अर्धव्यास दोगुना करे तो उसके बढ़े हुए क्षेत्रफल का प्रतिशत चुने। बढ़े हुए क्षेत्रफल का प्रतिशत कितना होगा? तो ये तीन सौ होगा बढ़े हुए क्षेत्रफल का प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेमी अर्धव्यास का क्षेत्रक 120 डिग्री का कोण बनाता है, क्षेत्र क्षेत्र का क्षेत्रफल चुनिए कितना होगा? सात सेंटीमीटर अर्धव्यास का क्षेत्र क्षेत्रक जो है 120 डिग्री का कोण बनाता है तो क्षेत्र का क्षेत्रफल कितना होगा? 74 का ये हो जाएगा 51.33 सेंटीमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संविधान में मूल कर्तव्यों को किस देश के संविधान से लिया गया है? तो जानते हैं आप बयालीसवां संविधान संशोधन द्वारा रूस से लिया गया है इसे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में भारतीय संविधान में कितने मूल कर्तव्य है? तो ये ग्यारह मूल कर्तव्य है, शुरू में दस मूल कर्तव्य थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? तो मूल कर्तव्य संविधान के भाग चार में दिए गए हैं, बिल्कुल सही है, चार ए में दिया गया है। नेक्स्ट है, बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा मूल कर्तव्य संविधान में जोड़े गए, ये भी सही है। नेक्स्ट है, दो हज़ार दो सेवेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन, दो हज़ार दो में संविधान संशोधन अधिनियम के बाद एक मूल कर्तव्य को जोड़ा गया था, तो ये गलत है। और चौथा भी सही है, लोक अधीन प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन में बना था, ये सही है। ये दो हज़ार दो था लेकिन छियासीवां संविधान संशोधन करीब होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी एट, निम्न में से कौन सा मूल्य कर्तव्य नहीं है? सार्वजनिक संपत्ति की सुरक्षित सुरक्षित रखना सही है। माता पिता की आज्ञा का पालन करना ये मूल कर्तव्य में कहीं वर्णन नहीं है। बाकी छः से चौदह वर्ष के बच्चों को अनिवार्य शिक्षा दिलाना है, ग्यारहवां कर्तव्य यही है। और लोगों के बीच भाईचारे की स्थापना करना बंधुत्व की बात भी किया गया है मूल कर्तव्य में। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? वन संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ अस्सी में पारित किया गया, सही है। वन जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में पारित किया गया, ये बी गलत हो जाएगा। और लोक प्रतिनिधि अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन में, सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ पचपन में पारित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्र गौरव अपनाना अपमान निवारण अधिनियम कब बना था? राष्ट्र गौरव अपमान अधिनियम अस्सी नंबर क्वेश्चन, अस्सी का डी हो जाएगा, उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में राष्ट्र गौरव अपमान निवारण अधिनियम बना था जब इंदिरा गांधी के सरकार थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अबिंदुकता एक बीमारी है, किससे रिलेटेड है? तो ये आंखों से रिलेटेड है, 81 का बी हो जाएगा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आंख के किस भाग में अंध बिंदु पीत बिंदु पाए जाते हैं? तो ये दृष्टिपटल जो है, ये दृष्टिपटल में 82 का आपका डी हो जाएगा, पाया जाता है अंध बिंदु पीत बिंदु। नेक्स्ट है, मनुष्य की आंख में प्रकाश तरंगे किस स्थान पर स्नायु उद्योगों में परिवर्तित होती है?
Eighty three number question, eighty three का सी हो जाएगा, ये अक्षपत्र रेटिना पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि आँख का लेंस अपारदर्शी हो जाए तो आँख का रोग कहा जाता है, क्या कहेगा? तो ये मोतियाबिंद कहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में ब्रांड स्पेक्ट्रम औषधि है, कौन सी ब्रांड स्पेक्ट्रम औषधि है? तो क्लोरेमफेनिकॉल जो है ये ब्रांड स्पेक्ट्रम औषधि है। नेक्स्ट है, निंद्रा रोग नामक बीमारी होती है किसके कारण? निंद्रा रोग नामक बीमारी होती है तो ये ट्रिपैनोसोमा नामक एक कोशीय जीव के कारण निंद्रा नामक रोग नामक बीमारी होती है। नेक्स्ट है, मानव आंखों की पुतली जिस एल्कलाइड के अति तनु विलयन में से फैल जा फैलाई जाती है वह है 87 नंबर क्वेश्चन, 87 का सी हो जाएगा, एट्रापिन है, एट्रापिन वो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एड्स विषाणु में होता है, क्या होता है एड्स विषाणु में? 88 का सी हो जाएगा, आरएनए प्लस प्रोटीन जो है एड्स विषाणु में होता है, RNA plus protein. Next question है, एड्स के लिए उत्तरदायी विषाणु उदाहरण है, किसका उदाहरण है? 89 का डी हो जाएगा, रेट्रो विषाणु का उदाहरण है, रेट्रो विषाणु। नेक्स्ट है 90, निम्नलिखित में से कौन प्रभेद भारत के प्रभावी है? तो एच आई वी वन सी जो है ये प्रभावी है भारत में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मीथेन गैस उत्पादन करने वाला क्षेत्र है, मीथेन गैस का उत्पादन किस क्षेत्र में होता है? तो ये धान के खेत में, क्योंकि जहाँ दलदल सी स्थिति होगा वहीं मीथेन गैस का उत्पादन होगा और ये मीथेन गैस को ही मार्स गैस के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस उत्प्रेरक का उपयोग वनस्पति तेलों के हाइड्रोजनीकरण के लिए किया जाता है? तो ये निकिल का उपयोग हाइड्रोजनीकरण के लिए किया जाता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा रसायन फल पकाने में सहायता करता है? 93, 93 का ये होगा इथेफॉन जो है फल पकाने में सहायता करता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित गैस मिश्रणों में से कौन सा गैस वेल्डिंग के लिए प्रयुक्त किया जाता है? तो ऑक्सीजन प्लस ऑक्सीजन के साथ आपका ये एसिटिलीन जो है ये वेल्डिंग के रूप में प्रयोग किया जाता है। ये 94, 94 का बी हो जाएगा ऑक्सीजन तथा एसिटिलीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सुमेलित नहीं है? 95, 95 का ए आंसर हो जाएगा ये फ्लोरेंस फ्लोरीन कार्बनिक यौगिक, ये सुमेलित नहीं है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। शुष्क शुष्क व ठोस कार्बन डाइऑक्साइड ये सही है। केराटिन मानव त्वचा की बाहरी परत में पाया जाने वाला प्रोटीन ये भी सही है। मस्टर्ड गैस रासायनिक युद्ध में प्रयुक्त होने वाली विषैले दर ये भी सही है। नेक्स्ट है, एथिल अल्कोहल में निम्न में मिला करके पीने से अयोग्य बनाया जाता है। एथिल अल्कोहल को किस में मिला करके पीने से वो अयोग्य बनाया जाता है? तो मेथेनॉल एवं पिराडीन में अगर इसको मिला दिया जाए तो वो पीने लायक नहीं रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन शराब त्रासदी में जिनके परिणाम स्वरूप अंधता आदि होती है हानिकारक पदार्थ है कौन सा ये? तो ये मेथिल अल्कोहल, ये एटी नाइन्टी फोर का Ninety seven, sorry ninety seven का डी हो जाएगा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है 98 के शक्कर के किण्वन से बनता है, क्या बनता है? तो ये मिथाइल अल्कोहल शक्कर के किण्वन, सॉरी शक्कर के किण्वन से इथाइल अल्कोहल बनता है। 98 का ये आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 99 सीरा किसके उत्पादन के लिए अति उच्चतम कच्चा माल है? तो अल्कोहल के उत्पादन के लिए अति उच्चतम कच्चा माल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 100 प्राकृतिक रबर बहुलक है, आइसोप्रीन का बहुलक है प्राकृतिक रबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है 101 केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने देश के 112 सबसे प्रदूषित स्थलों में से किस राज्यों को पहला स्थल, ये पहला स्थल का स्थान दिया है? तो सी हो जाएगा उड़ीसा को। नेक्स्ट क्वेश्चन है उत्तर प्रदेश सरकार ने किस राज्य के तहत गोल्डन कार्ड बनाने के लिए एक अभियान शुरू किया है? One hundred two, one hundred two का आंसर डी हो जाएगा आयुष्मान भारत योजना के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारतीय रेलवे द्वारा यात्रा के दौरान सभी प्रकार के प्रश्नों, शिकायतों, सहायता हेतु हाल ही में जारी हेल्पलाइन नंबर कौन सा है? तो 139 है हेल्पलाइन नंबर। नेक्स्ट है निम्न में से किस अफ्रीकी देश के प्रधानमंत्री हामेद बाकायोको को कैंसर के कारण छप्पन वर्ष की उम्र में निधन हो गया? 104 का सी हो जाएगा आइवरी कोस्ट। नेक्स्ट है महिला उद्यमियों को समर्थन एवं सहायता प्रदान करने के उद्देश्य से किस बैंक ने हाल ही में स्मार्ट अप उन्नति नाम से एक कार्यक्रम की शुरुआत की घोषणा की है? 105 का ए हो जाएगा H D F C bank. Next question है 106 ऑस्ट्रेलिया की सरकार ने किस देश के साथ अपने रक्षा सहयोग को निलंबित कर दिया है? ऑस्ट्रेलिया के सरकार द्वारा ने 106 का डी हो जाएगा म्यांमार के साथ, क्योंकि म्यांमार में सत्ता परिवर्तन कर दिया गया है। नेक्स्ट है उपभोक्ता मामले, खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण मंत्रालय ने प्रवासी मजदूरों के मदद हेतु कौन से ऐप को लॉन्च किया है? 107 का ए हो जाएगा मेरा राशन ऐप। नेक्स्ट क्वेश्चन है 108 निम्न में से किस देश ने दुनिया का सबसे बड़ा तैरता हुआ सौर फार्म बनाने की घोषणा की है? 108 का डी हो जाएगा ये सिंगापुर द्वारा किया गया है घोषणा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 109 हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री मार्क रूटे ने चुनाव में लगातार चौथी बार जीत दर्ज की है? तो ये नीदरलैंड के प्रधानमंत्री है मार्क, मार्क रूटे और चौथी बार जीत दर्ज की है। नेक्स्ट है राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? 110 का बी हो जाएगा 16 मार्च को राष्ट्रीय टीका दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हाल ही में किस राज्य सरकार ने राज्य के ठंडे रेगिस्तानी इलाकों में सीबक थॉर्न के पौधे को लगाने का फैसला किया है? तो ये हिमाचल प्रदेश द्वारा फैसला किया गया है। नेक्स्ट है रूस और निम्न में से किस देश ने चंद्र अनुसंधान स्टेशन के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? तो ये सी हो जाएगा, ये चाइना के द्वारा रूस प्लस चाइना जो है किया है समझौता। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने पीड़ित जानवरों को पशु स्वास्थ्य सेवा प्रदान करने हेतु भारत का पहला एम्बुलेंस नेटवर्क स्थापित करने की घोषणा की है? तो ये पहला पशु एम्बुलेंस नेटवर्क आंध्र प्रदेश के द्वारा बनाया स्थापित किया गया है। नेक्स्ट है, सत्रहवें सड़सठवें नेशनल अवार्ड समारोह में निम्न में से किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ फिल्म के अवार्ड के रूप में सम्मानित किया गया है? 114 का आंसर बी हो जाएगा, छिछोरे को ये सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने किस भारतीय रेसलर को हॉल ऑफ फेम 2021 में शामिल किया गया है? 115 का ए हो जाएगा, द ग्रेट खली को, the great Khali. Next question है 116, हाल ही में किसने I S S F world cup में 25 मीटर पिस्टल स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीत लिया है? 116 का बी होगा, चिंकी यादव जीत, चिंकी यादव द्वारा जीता गया है। नेक्स्ट है, फिल्म फेयर अवार्ड 2021 में किसे बेस्ट अभिनेता का अवार्ड दिया गया? 117 का ए हो जाएगा, इरफान खान को बेस्ट अभिनेता का अवार्ड दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुप्रीम कोर्ट ने किस राज्य सरकार की एक अपील खारिज करते हुए अदालत का समय बर्बाद करने के लिए राज्य सरकार पर बीस हजार रुपये जुर्माना लगाया गया है? 118 का सी हो जाएगा, ये बिहार पे बीस हजार रुपये का जुर्माना लगाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने नए वाहनों की खरीद से पहले पुराने वाहनों के स्क्रैप सर्टिफिकेट जमा करने पर कितने प्रतिशत कर छूट का प्रस्ताव रखा गया है? 119 का बी हो जाएगा, 25% का प्रस्ताव रखा गया है। वैसे ये न्यू स्क्रैप नीति 15 वर्ष और 20 वर्ष के वाहनों पर लागू होता है। 15 वर्ष जो है ये कॉमर्शियल पे और ये 20 वर्ष प्राइवेट वाहन पे लागू है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशिया के किस बैंक को मनी बेस्ट बैंक अवार्ड 2021 में भारत का सर्वश्रेष्ठ एमएसई बैंक चुना गया? 120 का ए हो जाएगा, एचडीएफसी बैंक को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीन और किस देश के बीच 25 साल के रणनीतिक सहयोग समझौते पर हस्ताक्षर किए गए हैं? चीन और किस देश के बीच? 121 का ये हो जाएगा ईरान के साथ, क्योंकि ईरान जो है वो जो समझौता हुआ था उनसे अलग हो गया अमेरिका, जिसके चलते। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टाइम पत्रिका की वर्ष 2021 के 100 सबसे प्रभावशाली कंपनियों की सूची में किस ई लर्निंग प्लेटफॉर्म को शामिल किया गया? तो ये बायजू को शामिल किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है 123, हाल ही में बिहार में प्रसव के दौरान होने वाली मातृ मृत्यु दर में कमी लाने के लिए निम्नलिखित में से किसके द्वारा बंदर ऐप लॉन्च किया गया? तो ये नीतीश कुमार के द्वारा बंदर ऐप लॉन्च किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बिहार गजट बजट 2021 में बिहार में कहाँ पर लेख विश्वविद्यालय की स्थापना की घोषणा की गई? 124 का सी हो जाएगा, ये राजगीर में जो है लेक विश्वविद्यालय बनाने की घोषणा किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 125 बिहार के किस जिले में हाल ही में Bapu tower APJ Abdul Kalam science city स्थापित करने का प्रावधान किया गया? 125 का सी हो जाएगा, ये पटना में। नेक्स्ट क्वेश्चन है 126 बिहार बजट 2021 में बिहार के जिले में वानिकी कॉलेज स्थापित करने का प्रावधान किया गया है, कहाँ पे? 126 का बी हो जाएगा, ये मुंगेर में वाणिज्यिक वानिकी कॉलेज स्थापित करने का प्रावधान किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बिहार के किस रेलवे स्टेशन को विश्व स्तरीय एयरपोर्ट के रूप में विकसित करने की घोषणा की गई है? 127 का ए हो जाएगा, ये गया को। नेक्स्ट क्वेश्चन है 128 बिहार बजट 2021 में राज्य में 100% साक्षरता का लक्ष्य कब तक रखा गया? 100% साक्षरता का लक्ष्य 128 का सी हो जाएगा 2030 तक। नई शिक्षा नीति के तहत भी 100% साक्षरता का लक्ष्य जो है 100% ये ग्रॉस इनरोलमेंट का लक्ष्य 2030 तक रखा गया है। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये भी है। न्यू एजुकेशन पॉलिसी में जो है, न्यू एजुकेशन पॉलिसी में G P G E P gross enrolment ये पॉलिसी जो है इनका 2030 तक 100% रखने का लक्ष्य रखा गया है। नेक्स्ट है, बिहार का पहला रबर डैम निम्नलिखित में से किस नदी पर बनाया गया? तो ये फल्गु नदी पर गया में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बिहार सरकार द्वारा राज्य का दूसरा चिड़ियाघर कहाँ पर खोलने की घोषणा की गई है? One thirty one three zero का ये हो जाएगा, ये अररिया में दूसरा चिड़ियाघर खोलने की घोषणा किया गया है। नेक्स्ट है, हाल ही में बिहार सरकार द्वारा किस रिजर्व को पहला सामुदायिक रिजर्व घोषित किया गया? वन थर्टी वन थ्री वन का बी हो जाएगा, गोगाबिल को। ये कहाँ है? कटिहार में है गोगाबिल, जिनको सामुदायिक रिजर्व घोषित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बिहार सरकार द्वारा बिहार में कहाँ पर महिला स्किल सेंटर खोलने की घोषणा की गई है? 132 का ये आ, महिला स्किल सेंटर 132 का ये हो जाएगा बिहटा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है 133 हाल ही में बिहार सरकार ने रोजगार परक शिक्षा के लिए विश्वविद्यालय में कितने नए कोर्स शुरू करने की पहल की है? तो सात ये नए कोर्स शुरू करने की पहल की है। नेक्स्ट है, हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा जारी N C E A R के मूल्यांकन के आधार पर किसके भूमि एवं राजस्व विभाग को देश में पहला स्थान प्राप्त हुआ है? 134 का आंसर ये हो जाएगा बिहार को। नेक्स्ट क्वेश्चन है 135 हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर बिहार विधानसभा में सदन का संचालन निम्नलिखित में से किसके द्वारा किया गया है? 135 का सी हो जाएगा गायत्री देवी के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बिहार के किस सेतु का जीर्णोद्धार कार्य को देश का सर्वश्रेष्ठ निर्माण कार्य के लिए विश्वकर्मा पुरस्कार दिया गया है? 136 का बी हो जाएगा, ये गांधी सेतु का। नेक्स्ट क्वेश्चन है 137 हाल ही में बिहार के उद्योग मंत्री शाहनवाज हुसैन के अनुसार बिहार में कितने इथेनॉल प्लांट लगाने का प्रस्ताव है? 137 का ये हो जाएगा 20 नए इथेनॉल प्लांट लगाने का प्रस्ताव है। नेक्स्ट है, हाल ही में बिहार में कहां पर 50 करोड़ की लागत से भारतीय पर्यटक एवं प्रबंध संरचना की स्थापना की घोषणा की गई है? 138 का सी हो जाएगा बोध गया में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है वन थ्री नाइन, बिहार में पच्चीस मार्च को निम्नलिखित में से किस जिले में भारतीय किसान संगठन समन्वय समिति व संयुक्त किसान मोर्चा के द्वारा महापंचायत बनाने का आयोजन किया जाएगा? वन थ्री नाइन का डी हो जाएगा, ये रोहतास में। नेक्स्ट क्वेश्चन है वन थ्री वन फोर जीरो, हाल ही में बिहार सरकार ने कितने लाख स्मार्ट प्रीपेड बिजली मीटर लगाने की घोषणा की है? वन फोर जीरो का डी हो जाएगा, ये पच्चीस लाख, पच्चीस लाख स्मार्ट प्रीपेड बिजली मीटर लगाने की घोषणा किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है वन फोर वन, हाल ही में बिहार के किस जिले के मीट को जीआई टैग दिया, दिया मिलने जा रहा है? तो ये चंपारण के मीट को जो है जीआई टैग मिलने जा रहा है। वन फोर वन का बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बिहार में कहाँ पर फुटपाथ विक्रेताओं के लिए वेंडिंग जोन बनाई जाएगी? वेंडिंग, वेंडिंग जोन जो है वन फोर टू का बी हो जाएगा, ये पटना में बनाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार में परिवहन विभाग के हाईटेक मुख्यालय निम्नलिखित में से कहाँ बनाने जा रहा है? परिवहन विभाग, विभाग के हाईटेक मुख्यालय तो ये पटना में बनाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बिहार लोक शिकायत निवारण अधिकार अधिनियम के तहत बेहतरीन और खराब प्रदर्शन करने वाले जिलों की रैंकिंग जारी की गई है, जिसके अनुसार सबसे बेहतर प्रदर्शन करने वाला जिला निम्नलिखित में से कौन है? One four four, one hundred forty four का आंसर सी हो जाएगा, ये किशनगंज। नेक्स्ट क्वेश्चन है वन फोर फाइव, हाल ही में बिहार के अट्ठाईस जिलों की भू जलस्तर की रिपोर्ट तैयार की गई है, इस रिपोर्ट में कितने जिलों की स्थिति बेहतर है? वन फोर फाइव का बी हो जाएगा, ये सेवेंटीन जिलों, सत्रह जिलों की स्थिति जो है वो बेहतर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है वन फोर सिक्स, हाल ही में समा हाल ही में समाज कल्याण विभाग ने बिहार में कितने जिलों में चाइल्ड फ्रेंडली कोर्ट बनाने का निर्णय लिया है? वन फोर सिक्स का बी हो जाएगा, ग्यारह जिलों में। नेक्स्ट क्वेश्चन है वन फोर सेवन, हाल ही में बिहार के किस स्थान पर सड़क अनुसंधान केंद्र बनाने की घोषणा की गई है? वन फोर सेवन का डी हो जाएगा, मोकामा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है वन फोर एट, हाल ही में बिहार के उद्योग मंत्री शाहनवाज हुसैन ने बिहार में कितने फूड प्रोसेसिंग यूनिट लगाने की घोषणा की है? वन फोर एट का बी हो जाएगा, ये दस हज़ार दो सौ इकसठ फूड प्रोसेसिंग यूनिट लगाने का घोषणा किया गया है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है ये सेकंड लास्ट क्वेश्चन है इस टेस्ट सीरीज का। हाल ही में बिहार विधानसभा में भवन निर्माण मंत्री अशोक चौधरी ने दिसंबर दो हज़ार इक्कीस तक कितने इंजीनियरिंग कॉलेज को पूरा करने की बात की है, कही है? वन हंड्रेड फोर्टी नाइन का डी हो जाएगा, सोलह इंजीनियरिंग कॉलेज। और इस टेस्ट, इस तरह से इस टेस्ट का लास्ट क्वेश्चन, हाल ही में बिहार सरकार ने अपराधियों का डेटाबेस तैयार करने के लिए कौन सा ऐप चलाया है? अपराधियों का डेटाबेस तैयार करने के लिए तो ये चक्र ऐप चलाया है। इस तरह से आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, साथ ही आप टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं ताकि आपको टाइम टू टाइम जो है ये नोटिफिकेशन मिलते रहे, मिलता रहे।